नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। उद्धव ठाकरे के खिलाफ महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर की नई साजिश का भांडा फूटा है और यह साजिश हैरान कर देने वाली है। इसका असर विधानसभा में भी दिखने लगा है। दरअसल जब महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने एकनाथ शिंदे के हक में फैसला सुनाया तो यह अप्रत्याशित नहीं था, क्योंकि सबको यही उम्मीद थी कि ये बीजेपी के इशारे पर ही कोई ना कोई निर्णय देंगे। लेकिन जब एकनाथ शिंदे की गुट वाली शिवसेना को उन्होंने असली शिवसेना करार दिया तो नियम के मुताबिक फिर जो दूसरी शिवसेना है उसे, उसके विधायकों को वो डिस्क्वालीफाई करते, ऐसा उन्होंने नहीं किया। इस पर उद्धव ठाकरे ने कहा कि अगर हम असली शिवसेना नहीं है तो फिर हमारे विधायकों को आपने डिस्क्वालीफाई क्यों नहीं किया है।
निवडणुकीच्या आधी दूध का दूध पाणी का पाणी हे व्हायला पाहिजे, कारण यांना निवडणूक काढायची. मूळ घटना, मूळ केस ही अपात्रतेची होती. अपात्र कोणालाच ठरवलं नाही. म्हणजे जर आमची घटना ही तुम्ही ग्राह्य धरत नसाल मग तुम्ही आम्हाला अपात्र का नाही केलं?
तो अब इसका जवाब मिल गया है। दरअसल यह एक बड़ा खेल था जिसका असर विधानसभा में साफ तौर पर दिखने लगा है। यहां पर जो गहरी साजिश रची गई है, इसके तहत प्लान यह है कि उद्धव ठाकरे के विधायकों को कैसे एकनाथ शिंदे के गुट में मर्ज किया जाए और बीजेपी को सपोर्ट किया जाए। यह बहुत ही गहरा खेल है। कैसे सब कुछ हुआ है, हिंदुस्तान की एक रिपोर्ट के जरिए आप आसानी से समझ जाएंगे। तो जरा देखिए अपने स्क्रीन पर, यहां लिखा हुआ है, शिंदे गुट का व्हिप मानना ही होगा, उद्धव गुट को स्पीकर ने दिया दोहरा झटका, ठाकरे के पास अब क्या विकल्प है। उद्धव ठाकरे के पास ऐसे विकट स्थिति में भी तीन विकल्प हैं। अगर वो उन तीन विकल्प पर काम करेंगे तो शिंदे के इस कुचक्र से बाहर आ सकते हैं। स्पीकर ने जो साजिश रची है बीजेपी के इशारे पर या फिर शिंदे के साथ जो प्लानिंग की गई है उसे तोड़ भी सकते हैं। वो कैसे तोड़ेंगे हम आगे बताएंगे, लेकिन उससे पहले देखिए कि ये हुआ क्या कि विधानसभा में अब उद्धव ठाकरे के गुट के विधायकों को शिंदे अपने कब्जे में लेना चाहते हैं। इस रिपोर्ट में जरा देखिए अपने स्क्रीन पर। महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने बुधवार को जहां मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाली शिवसेना को ही असली शिवसेना करार दिया और 16 विधायकों की अयोग्यता से जुड़े मामले को खारिज कर दिया, वहीं दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे गुट के सभी विधायकों को ट्रेजरी बेंच की तरफ बैठने का आदेश दिया है।
स्पीकर ने यह भी कहा है कि उद्धव ठाकरे गुट के सभी विधायकों को शिंदे गुट के चीफ व्हिप भरत गोगावले के आदेश को मानना होगा। ऐसा नहीं करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब समझिए जरा, यहीं पर पूरा खेल है। खेल यह हो गया कि अगर हमने एकनाथ शिंदे के शिवसेना को असली शिवसेना माना है तो जो दूसरी शिवसेना गुट है वो वैलिड नहीं है। ऐसे में उनके जो विधायक हैं उन्हें हम रिमोट कंट्रोल बनाना चाहते हैं, इस वजह से हमने उन्हें अब तक डिस्क्वालीफाई नहीं किया है। उन्हें मौका दिया है कि अब आप विधानसभा में सरकार के साथ मिल जाइए। अगर सरकार के साथ नहीं मिलते हैं तब हम आपको अल्टीमेटम देकर डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। यह खेल है। और ऐसा नहीं करने पर स्पीकर ने कहा है कि गोगावले अगर व्हिप जारी कर देते हैं, आप नहीं माने तो कार्रवाई हम कर देंगे। यहां आगे देखिए क्या कहा जा रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि विधानसभा में मतदान जैसे प्रमुख मुद्दों पर उद्धव गुट के सभी 16 विधायकों को गोगावले के व्हिप का पालन करना होगा, नहीं तो उनकी सदस्यता पर तलवार लटक सकती है। इसके अलावा यूबीटी समूह के विधायकों को विपक्ष में होने के बावजूद सीएम के नेतृत्व वाली शिवसेना के साथ सत्ता पक्ष में भी बैठना होगा। नार्वेकर ने कहा, विधायकों को अपने निर्धारित स्थान पर बैठना होगा। मेरे विचार में शिवसेना सरकार में सत्तारूढ़ दल है। यदि कोई अलग रुख अपनाता है तो यह निर्णय उनका होगा और वे इसके परिणामों के लिए जिम्मेदार होंगे। स्पीकर ने यह भी कहा कि एक पार्टी सदन में दो व्हिप जारी नहीं कर सकती। तो इस खेल को अब आप समझ गए होंगे। उद्धव ठाकरे भी पूछ रहे थे कि हमारे गुट को डिस्क्वालीफाई क्यों नहीं किया, अपात्र क्यों नहीं करार दिया। अब यह पूरा खेल है, उद्धव ठाकरे झुके या ना झुके, लेकिन उनके विधायकों को रिमोट कंट्रोल के सहारे स्विच करने की कोशिश की जा रही है कि अभी भी आपके पास मौका है, आप हमारी सरकार में शामिल हो जाइए, नहीं तो अब हम आपको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। ये पावर शिंदे गुट के गोगावले के पास है और यह बहुत ही सोची समझी हुई साजिश कही जाएगी, क्योंकि अब जो विपक्ष में है, जिसके विधायक प्रदर्शन कर रहे हैं, जिस उद्धव ठाकरे के समर्थन में वो विधायक खड़े हैं, उन्हें कहा जा रहा है कि आप सरकार का साथ दीजिए, नहीं देंगे तो अब हम डिस्क्वालीफाई करेंगे। इसे बेहद ही घटिया सियासत ही कहा जा सकता है और कुछ नहीं। आगे देखिए क्या कहा जा रहा है। वैसे तो स्पीकर से अयोग्यता के मामले में ऐसे ही फैसले की संभावना जताई जा रही थी, लेकिन उद्धव ठाकरे गुट के विधायकों को शिंदे गुट का व्हिप मानने और ट्रेजरी बेंच की तरफ बैठने का आदेश यूबीटी के लिए बड़ा झटका है। ऐसे में सवाल उठने लगे हैं कि उद्धव ठाकरे अब आगे क्या करेंगे।
तो उद्धव ठाकरे के पास अभी भी तीन विकल्प है कि कैसे वो इस चीप पॉलिटिक्स से बचेंगे। यहां पर ऐसी राजनीति नहीं है, ये एक अलग तरीके का खेल है जिसमें सिर्फ और सिर्फ मात देने के लिए किसी भी लेवल तक एक पार्टी जा सकती है। अब आइए उद्धव साहब के विकल्प पर गौर करते हैं। पहला विकल्प क्या है, कैसे सत्ता पक्ष में मजबूरन शामिल होने से उद्धव अपने विधायकों को बचा पाएंगे। यहां लिखा हुआ है, राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि स्पीकर के फैसले ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे गुट के शिवसेना को अधिक कानूनी वैधता दे दी है। ऐसे में उद्धव ठाकरे के पास अब कानून का दरवाजा खटखटाने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है। ठाकरे पहले ही अयोग्यता के मामले में स्पीकर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा चुके हैं। अब वो स्पीकर के फैसले को भी अदालत में चुनौती दे सकते हैं। यहां से अदालत कोई राहत दे तो बड़ी बात होगी, लेकिन अभी तक का जो रिकॉर्ड है अदालत से ऐसी कोई राहत उद्धव ठाकरे को नहीं दी गई है। तो क्या अदालत भी यही निर्देश देगी कि जाइए आप सरकार में शामिल हो जाइए? क्या ऐसा होगा? क्या यह लोकतंत्र कहलाएगा? यह बड़ा सवाल है। अब यहां से आइए दूसरे पॉइंट पे, उद्धव के पास क्या है विकल्प नंबर दो। इसमें कहा जा रहा है चूंकि अगले कुछ ही महीनों के बाद लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों हैं, इसलिए उद्धव ठाकरे कानूनी लड़ाई के साथ साथ जनता की अदालत में इस मुद्दे को ले जा सकते हैं। उनके पिता bala saheb thackeray द्वारा बनाई गई पार्टी पर दूसरे गुट का कब्जा हो जाने से मराठी मानुष का सहानुभूति उन्हें मिल सकती है, इसलिए वह इसे जनता की अदालत में ले जा सकते हैं। अगर उनके नेतृत्व वाले गुट के सांसदों और विधायकों की जीत होती है तो फिर से पलड़ा बदल सकता है। ये सबसे बड़ा तरीका है और जनता की अदालत में ही फैसले वास्तविक वाले होंगे, क्योंकि इस वक्त ना तो आप स्पीकर से, ना ही आप चुनाव आयोग से, ना ही अदालत से ऐसे किसी फैसले की उम्मीद कर पाते हैं जो इनके हक में आए। तो जनता की अदालत सबसे बड़ी अदालत है, तो जाना ही होगा। तीसरा विकल्प क्या है, जरा उस पर भी गौर कीजिए। यहां बताया जा रहा है कि चुनाव आयोग पहले ही शिवसेना के चुनाव चिन्ह की लड़ाई में शिंदे गुट के पक्ष में फैसला सुना चुका है। अब स्पीकर के नए फैसले के बाद हो सकता है कि उद्धव ठाकरे नई पार्टी बनाने के लिए आयोग जाएं, लेकिन इसकी संभावना कम ही लगती है, क्योंकि ऐसा करने से जनता की अदालत में उनकी सियासी हार का संदेश जाएगा, जिसे वह देना नहीं चाहेंगे। कुछ विश्लेषकों का यह मानना है कि उद्धव ठाकरे शिवसेना यूबीटी के नाम से ही अगला चुनाव लड़ेंगे और कोर्ट में भी पार्टी पर कब्जे की लड़ाई लड़ते रहेंगे।
यहां से ही रास्ता निकलेगा। अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो टिप्पणी की थी उस टिप्पणी से ऐसा लग रहा था कि स्पीकर को एक निष्पक्ष फैसला करना चाहिए था, जिस पर अब जब स्पीकर का फैसला आ गया तो उद्धव ठाकरे ने कहा कि कहीं ना कहीं यह सुप्रीम कोर्ट का अपमान है, लोकतंत्र की हत्या है। सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्देश दिया उसे स्पीकर नार्वेकर या तो नहीं समझे या तो सुप्रीम कोर्ट को वो मानते नहीं है। यहां लिखा गया है कि आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने सुभाष देसाई के केस में कहा था कि पार्टी का संगठन महत्वपूर्ण होता है, इसलिए उद्धव ठाकरे गुट ने भी कहा है कि स्पीकर का फैसला कि शिंदे गुट ही असली शिवसेना है, कोर्ट का अपमान है और लोकतंत्र की हत्या है। सुप्रीम कोर्ट इससे पहले कह चुका है कि राज्य के गवर्नर ने अपने पद का दुरुपयोग किया था और गलत निर्णय लिया था। इतना कुछ होने के बावजूद भी अगर महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने अपने मन की की और एकनाथ शिंदे को बचाए रखे तो इस पर आपत्ति तो जाहिर की जाएगी। लेकिन जो दूसरा सवाल था कि उद्धव ठाकरे के गुट को फिर अयोग्य क्यों नहीं करार दिया, तो यह जवाब आप इस रिपोर्ट में देख चुके हैं। पूरी कोशिश है उद्धव ठाकरे गुट के विधायकों को रिमोट पर कंट्रोल करने की और उन्हें अपने साथ मिलाने की, जिससे अब विफल करने का जिम्मा एक बार फिर से उद्धव ठाकरे को उठाना होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।